Hello friends, this is SP Singh and welcome to Smarter EveryDay. प्यारे दोस्तों, CTET दिसंबर 2024 को टारगेट करते हुए हमारी एसएसटी की क्लासेस कंटिन्यू हैं, जिसमें जो हमारी क्लास सिक्स की हिस्ट्री चल रही थी उसका ये लास्ट चैप्टर है। ठीक है, इसके बाद क्लास सेवन्थ की हिस्ट्री हम शुरू करेंगे, फिर क्लास एट की हिस्ट्री को शुरू करेंगे। आपको पता है कि जो हमारी ऑफिशियल NCERT की बुक्स हैं उनसे हम लोग कोर्स को कवर कर रहे हैं। ठीक है, और CTET भी यही कहता है कि आप NCERT पढ़ के आइए, साफ साफ उसमें लिखा है अगर आप देखेंगे तो। तो यहाँ पे आज हमारा जो चैप्टर है टेन, इमारतें, चित्र और किताबें, इसको हम लोग समझेंगे। फिर इस चैप्टर से रिलेटेड जो प्रश्न आपके CTET में पूछे गए हैं उन प्रश्नों को भी हम डिस्कस करेंगे। जैसा कि आपको पता है कि हम लोग विधिवत तरीके से क्वेश्चंस को भी क्लियर करते हैं। इससे क्या होता है कि आपका आधे से ज़्यादा चैप्टर तुरंत साथ में ही क्लास में क्लियर हो जाता है। चैप्टर बहुत इंपॉर्टेंट है, इसके पैराग्राफ, इसकी लाइनें बहुत इंपॉर्टेंट है। जो भी विद्यार्थी क्लास में लास्ट तक बना रहता है डेफिनेटली बहुत कुछ सीखने वाला है। आइए शुरू करते हैं। चैप्टर थोड़ा लंबा है, आराम से पढ़ेंगे, जल्दबाजी नहीं है। धातु विज्ञान के बारे में पहले समझ लीजिए क्या है धातु विज्ञान। देखिएगा, प्राचीन भारतीय धातु वैज्ञानिकों ने विश्व धातु विज्ञान के क्षेत्र में प्रमुख योगदान दिया है। पुरातात्विक खुदाई ने यह दर्शाया है कि हड़प्पावासी कुशल शिल्पी थे। जो हड़प्पावासी थे वो कुशल शिल्पी थे, वो शिल्पकार थे, ठीक है, स्किलफुल थे, उनके अंदर कुछ स्किल्स थी और उन्हें तांबे के धातु कर्म, धातु शोधन की भी जानकारी थी। उन्होंने तांबे और टिन को मिलाकर के कांसा भी बनाया था। किन्होंने? हड़प्पा वासियों ने, जो अच्छे शिल्पकार थे। क्या किया उन्होंने? तांबे और टिन को मिलाया, क्या बनाया? कांसा बनाया। जहां हड़प्पावासी कांस्य युग से जुड़े थे, वहीं उनके उत्तराधिकारी लौह युग से संबंध रखते थे, यानी कि जो हड़प्पावासी इनके उत्तराधिकारी, इनके बाद की जो पीढ़ी थी। भारत अत्यंत विकसित किस्म के लोहे का निर्माण करता था, जैसे खोटा लोहा, पिटवा लोहा, ढलवा लोहा, इस तरीके का लोहा। ठीक है, आइए लौह स्तंभ को समझते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट। लौह स्तंभ की बात कर लेते हैं। मेहरौली दिल्ली में कुतुब मीनार के परिसर में, अगर आप लोग कुतुब मीनार गए होंगे तो आपने इसको देखा होगा। कुतुब मीनार के परिसर में खड़ा यह लौह स्तंभ, यानी कि लोहे का ये खंबा स्तंभ, भारतीय शिल्पकारों की कुशलता का एक अद्भुत उदाहरण है। इसकी जो ऊंचाई है वो 7.2 मीटर है डियर फ्रेंड। कितनी है इसकी जो ऊंचाई है वो 7.2 मीटर है और वजन तीन टन से भी ज़्यादा। क्या लगता है कि इस छोटे से खंबे का वजन तीन टन से भी ज़्यादा होगा? भाई एक टन में कितने कुंटल होते हैं? दस।
एक टन बराबर दस कुंटल और तीन टन बराबर तीस कुंटल। क्या आपको लगता है कि ये तीस कुंटल से भी ज़्यादा का होगा? हमें तो लग रहा है ये चालीस पचास किलो का होगा, देखने में ऐसा लग रहा है, है ना। लेकिन ये ऐसा लोहा है जो बहुत हाई किस्म का है, ठीक है। ऊंचाई 7.2 मीटर है, वजन इसका इसका तीन टन से भी ज़्यादा है। इसका निर्माण 1500 साल पहले हुआ था। आज का ये स्तंभ नहीं है चार छः किलो वाला, 1500 साल पहले इसका निर्माण हुआ था। सोचिए, इसके बनने के समय की जानकारी हमको इस पर खुदे अभिलेख से मिलती है। इस पर अभिलेख खुदा होगा कहीं पे, यहाँ पे नजर नहीं आ रहा है, उससे पता चलता है कि ये 1500 साल पहले इसका निर्माण हुआ था। इसमें चंद्र नाम के एक शासक का जिक्र है। चंद्र नाम का कोई शासक रहा होगा, उसका जिक्र है जो संभवतः गुप्त वंश का था। आश्चर्य की बात यह है कि इतनी शताब्दियों के बाद भी आज इसमें जंग नहीं लगा है, वरना आज के लोहे को तो बड़ा जल्दी जंग जकड़ लेता है, लेकिन इसमें आज तक जंग नहीं लगा है। किस प्रकार का ये लोहा होगा सोच के देखिए। ईंटों और पत्थर की जो इमारतें हैं, आइए इनकी बात कर लेते हैं। ईंटों और पत्थरों की इमारतों की। हमारे शिल्पकारों की कुशलता के नमूने स्तूपों जैसी कुछ इमारतों में देखने को मिलते हैं। स्तूप का शाब्दिक अर्थ टीला होता है। स्तूप का शाब्दिक अर्थ क्या होता है? टीला। हालांकि स्तूप विभिन्न आकार के थे, कभी गोल या लंबे तो कभी बड़े या छोटे। जो स्तूप थे ऐसा नहीं कि सब समान थे, कोई गोल था, कोई लंबा था, कोई बड़ा था, कोई छोटा था, कोई नाटा था, उन सब में एक समानता है। प्रायः सभी स्तूपों के भीतर एक छोटा सा डिब्बा रखा रहता था। जितने भी स्तूप बनाए गए उसके अंदर एक छोटा सा डिब्बा रखा रहता था। यह एक समानता है सब में। इन डिब्बों में बुद्ध या उनके जो अनुयायी हैं उनके शरीर के जो बचे हुए कुछ अंग हैं, जैसे अवशेष जिसको कहते हैं, जैसे दांत हो गए, हड्डी या राख है, या उनके द्वारा प्रयुक्त कोई चीज़ या कीमती पत्थर अथवा सिक्के रखे रहते हैं। किसमें? इन डिब्बों में। किस डिब्बों में? जो स्तूपों में रखे गए हैं, ठीक है। और इसे धातु मंजूषा कहते हैं। क्या कहते हैं? धातु मंजूषा कहते हैं। पॉइंट को ध्यान रखिएगा। प्रारंभिक स्तूप धातु मंजूषा के ऊपर रखा मिट्टी का टीला होता था। बाद में टीले को ईंटों से ढक दिया गया और बाद के काल में उस गुंबदनुमा ढांचे को तराशे हुए पत्थरों से ढक दिया गया। देखिए यहाँ पे अगर हम बात करें, पॉइंट कह रहा है कि जो प्रारंभिक स्तूप थे वो धातु मंजूषा के ऊपर रखा मिट्टी का टीला होता था। फिर उसके बाद का जो समय आया उसमें उस टीले को ईंटों से ढका गया। फिर उसके बाद जो समय आया, फिर बाद के काल में, बाद के समय में वो जो गुंबदनुमा ढांचा था उसको तराशे हुए पत्थरों से ढका गया। ठीक है, पहले मिट्टी लगाई, मिट्टी का ऊपर वो टीला था, फिर उसके ऊपर ईंटें लगाई गई, फिर आगे समय बढ़ा, फिर उसके ऊपर तराशे हुए पत्थर लगाए गए। अक्सर स्तूपों के चारों ओर परिक्रमा करने के लिए एक वृत्ताकार पथ बना होता था। यहाँ पे ये जो स्तूप आपके सामने है, इसमें आप एक चीज़ देख पा रहे होंगे कि अंदर स्तूप है और उसके बाहर ये रेलिंग आप देख पा रहे होंगे। ये तो चलो गेट है, ये रहा, ये रेलिंग है गोल गोल, इधर भी गई है, इधर भी गई है। ठीक है, ये पाए हैं नीचे इस तरीके से। इसके इसके और इसके अंदर यहाँ पे क्या है, वृत्ताकार पथ है। ठीक है, परिक्रमा करने के लिए क्या है, परिक्रमा करने के लिए यहाँ पे वृत्ताकार पथ है इस रेलिंग के अंदर, इस बाउंड्री के अंदर, जिसे प्रदक्षिणा पथ कहते हैं। प्रदक्षिणा का मतलब होता है किसी के चारों ओर ऐसे चक्कर लगाना। इस रास्ते को रेलिंग से घेर दिया जाता था। यहाँ पे जो रास्ता था इसके चारों ओर घूमने का, उसमें क्या गया, रेलिंग से इसको घेरा बना दिया गया, रेलिंग से घेर दिया जाता था, जिसे वेदिका कहते हैं। पॉइंट को नोट कीजिए, वेदिका किसे कहते हैं, वेदिका क्या है। वेदिका जो है ये वृत्ताकार पथ को, जो वृत्ताकार पथ है उस रास्ते को रेलिंग से घेरा जाना या उसके चारों तरफ रेलिंग बना देना ही वेदिका कहलाता है। वेदिका में प्रवेश द्वार बने होते थे, जैसा आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, ये प्रवेश द्वार भी यहाँ पे बना हुआ है। ठीक है, यहाँ से अंदर एंट्री भी होती है। ठीक है, रेलिंग और तोरण, तोरण का मतलब वही गेट, प्रवेश द्वार। ठीक है, प्रायः मूर्ति कला की सुंदर कलाकृतियों से सजे होते थे। जैसे ये रहा, ये क्या है, ये गेट है, है ना। अब यहाँ पे मूर्ति कला क्या लिखा है, मूर्ति कला की सुंदर कलाकृतियों से, ये देखिए मूर्तियां बनी है, यहाँ मूर्तियां बनी है, ये बना, ये बना, यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ हाथी बना है, ये कुछ मूर्तियां बनी हैं। ठीक है, मूर्तिकला और सुंदर कलाकृतियां जो हैं, इनसे ये जो प्रवेश द्वार थे वो क्या थे, सजे रहते थे। मानचित्र सात की बात करेंगे पृष्ठ 89 में अमरावती की। देखिए यहाँ ये जो अमरावती है, यहाँ कभी एक भव्य स्तूप हुआ करता था। कहाँ की बात हो रही है, अमरावती की। लगभग 2000 साल पहले इस स्तूप को सजाने के लिए शिलाओं पर चित्र उकेरे गए। इसको क्या करने के लिए, सजाने के लिए, डेकोरेट करने के लिए जो शिलाएं थी, जो पत्थर थे, उन पर कुछ चित्र उकेरे गए। कई बार पहाड़ियों को काटकर बनावटी गुफाएं बनाई जाती थी, पहाड़ियों को भी काट करके गुफाएं बना ली जाती थी। ठीक है, इस तरह की कई गुफाओं को मूर्तियों और चित्रों द्वारा सजाया जाता था। ठीक है, अब देखिए और थोड़ा आगे पढ़ते हैं। इस काल में क्या था कि कुछ आरंभिक मंदिरों का भी निर्माण किया गया। इन मंदिरों में विष्णु, शिव और दुर्गा जैसे देवी देवताओं की पूजा होती थी। मंदिरों का सबसे महत्वपूर्ण भाग गर्भगृह होता था। जो मंदिर का सबसे महत्वपूर्ण भाग है वो गर्भगृह होता था। गर्भगृह क्या है? जहां मुख्य देवी या देवता की मूर्ति को रखा जाता है उसे गर्भगृह कहते हैं। ठीक है, अब जैसे आप अगर किसी भी मंदिर में गए होंगे तो उसमें क्या देखा होगा आपने कि जहाँ पे भगवान की मूर्ति रखी है उसके ऊपर बड़ा ऊंचा सा इस तरीके से बना दिया जाता है। ठीक है, इस तरीके से ये है ना, ये क्या है, यहाँ पे मूर्ति रखी है तो उसके ऊपर इस तरीके से बनाया गया। ये क्या है, ये गर्भगृह हो गया। क्या हो गया? गर्भगृह। ठीक है, रखा जाता था। इसी स्थान पर पुरोहित धार्मिक अनुष्ठान करते थे और भक्त पूजा करते थे। अक्सर गर्भगृह को एक पवित्र स्थान के रूप में दिखाने के लिए भीतर गांव, भीतर गांव जैसे आ, मंदिरों में उसके ऊपर काफी ऊंचाई तक निर्माण किया जाता था। ये जैसे यहाँ पे एक मंदिर है और उसके ऊपर ये काफी ऊंचाई तक निर्माण किया गया है, इस चीज को दिखाने के लिए। ये क्या है, ये गर्भगृह है, यहाँ पे मूर्ति रखी है, उसके ऊपर ये ऊंचा इस तरीके से कर दिया गया, शिखर बना दिया गया। ठीक है, बना दिया जाता था जिसे शिखर कहते थे, शिखर कहते थे। इतनी बात क्लियर हो गई। यहाँ पे एक चीज देखिए, ये जो हम स्तूप के बारे में पढ़ रहे हैं ये क्या है, ये सांची का महान स्तूप है। डिफरेंट क्या है, ये सांची का महान स्तूप है। इस तरह के स्तूपों का निर्माण कई सौ सालों तक चलता रहा। इस स्तूप में ईंटों का प्रयोग संभवतः अशोक के जमाने का है, जबकि रेलिंग और प्रवेश द्वार बाद के शासकों शासकों के काल में जोड़े गए। यानी कि कहने का मतलब है कि ये जो स्तूप है इसमें ईंटों का प्रयोग है। ठीक है, किसका प्रयोग है, इस स्तूप को बनाने में ईंटों का प्रयोग हुआ है। लेकिन आगे उसके बाद ये जो रेलिंग बनी और ये जो प्रवेश द्वार बना, ये जो गेट बना, ये बाद के शासकों के समय इसमें ऐड किया गया है। ठीक है, इतनी बात क्लियर है। अब यहाँ पे देखिए, अमरावती की एक शिल्पकृति है। अब बाएं यहाँ पे अमरावती की क्या है, एक शिल्पकृति है जो यहाँ पे जिसकी रचना की गई है, जिसको बनाया गया है, क्रिएट किया गया है, आप देख सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, देखिए बाएं ऊपर उत्तर प्रदेश के भीतर गांव का एक आरंभिक मंदिर यहाँ पे दिख रहा है हमको। ये लगभग 1500 साल पहले पक्की ईंट और पत्थरों से बनाया गया था। दाएं में क्या है कि महाबलीपुरम के एकाश्मिक मंदिर हैं, ये महाबलीपुरम के एकाश्मिक मंदिर हैं। इनमें से प्रत्येक मंदिर एक ही विशाल पहाड़ी को तराश कर बनाया गया है। देखिए यहाँ पे क्या है, ये ऐसा नहीं कि ये अलग-अलग मंदिर बनाए गए हैं, ये एक पहाड़ी हुआ करती थी। यहाँ पे, यहाँ पे एक पहाड़ था, उसको काट काट करके, काट काट करके ये मंदिर बनाए गए हैं। अलग से जो है ईंटें लाकर पत्थर लाकर नहीं बनाया गया, उसी पहाड़ी को काट करके बना दिया गया है।
इतनी बात क्लियर है, बनाया गया है इसलिए इन्हें एकाश्म कहा गया है। ईंटों से बनाए जाने वाले मंदिर से यह बिल्कुल अलग होते थे, बिल्कुल अलग ही दिखते थे। जाहिर सी बात है, ईंट का बनेगा अलग दिखेगा, पहाड़ी कटी हुई अलग दिखेगी। ईंट से बनी इमारतों से नीचे से ईंटों की एक एक तरह तह जोड़ते हुए उसे ऊपर क्यों ले जाते हैं? बिल्कुल सही बात है, अगर हम ईंटों की कोई चीज़ बना रहे हैं तो उसमें हम ऐसे क्या करते हैं, ये ईंटें लग रही हैं हमारी, ठीक है, ये लाइन एक पूरी हो गई। अब इसके बाद फिर एक लाइन ऊपर जाएगी, ठीक है, ये ईंटें लग रही हैं, फिर एक लाइन ऊपर जाएगी, इस तरीके से ये ईंटें नीचे से जुड़ती हुई ऊपर की तरफ जाती हैं। जबकि जो चट्टान तराश करके बनाए जाने वाले मंदिर होते हैं उनको पत्थर काटने वाले ऊपर से नीचे के क्रम में बनाते हैं, लेकिन जो पहाड़ी काट करके पत्थर काट करके जो बनाया जाता है उसमें ऊपर से नीचे की ओर लाया जाता है, ठीक है, इस बात को भी ध्यान रखिएगा। अब यहाँ पे एक पॉइंट और छूट रहा है मुझे लग रहा है, इतना हो गया। तो शिखर निर्माण के कठिन कार्य के लिए, तो ये तो आप समझ गए कि ऊंचाई ये जो होती है इसको शिखर कहते हैं, ठीक, ये शिखर होता है, इसको गर्भगृह कहते हैं। इतनी बात क्लियर हो गई। अधिकतर मंदिरों में शिखर निर्माण के कठिन कार्य के लिए सावधानी से योजना बनानी पड़ती थी। अधिकतर मंदिरों में मंडप नाम की एक जगह होती थी। यह एक सभागार होता था जहां लोग इकट्ठा होते थे, ठीक है। आपने, आप मंदिर गए होंगे, मंदिर के प्रांगण में थोड़ा स्पेस भी होता है बैठने के लिए, जहां भक्त लोग बैठ करके खाली बैठ सकते हैं, भगवान की पूरा पूजा आराधना कर सकते हैं, ठीक है, या वहाँ पे कोई सभा हो रही है तो वो बैठे हैं, ठीक है। मंडप नाम की एक जगह होती थी, यह एक सभागार होता था जहां लोग इकट्ठे होते थे, ओके। अब यहाँ पे अच्छा, ये जो सभागार है, जो गर्भगृह है, पूजा वहाँ होती है, कहाँ? गर्भगृह में। सभागार में सिर्फ लोग कोई जैसे मंदिर की कोई योजना बनानी है, कोई जो है मीटिंग करनी है, तो वहाँ पे बैठ गए, ओके। महाबलीपुरम और ऐहोल को ढूंढना है। महाबलीपुरम और ऐहोल की बात होगी इन शहरों में, किन शहरों में? महाबलीपुरम और ऐहोल में। इन शहरों में पत्थरों से बने कुछ उत्कृष्ट मंदिर हैं, उनसे उनमें से कुछ यहाँ दिखाए गए हैं, महाबलीपुरम और ऐहोल में, ठीक है। ऐहोल जैसे ऐहोल का दुर्ग मंदिर आप देख पा रहे होंगे, ये लगभग 1400 साल पहले बनाया गया था। कितने साल? लगभग 1400 साल पहले ऐहोल का दुर्ग मंदिर यहाँ, दुर्गा मंदिर यहाँ पे आप देख पा रहे हैं। आगे बढ़ेंगे, स्तूप और मंदिर किस तरह बनाए जाते थे इसको समझिए। देखिए, स्तूपों और मंदिरों को बनाने की प्रक्रिया में कई अवस्थाएं आती थी। जाहिर सी बात है, बहुत सारी स्टेजेस को पार करके ही स्तूप मंदिर बनते होंगे, उसके लिए सामग्री भी जुटानी पड़ती होगी, इसके लिए काफ़ी धन खर्च होता था, क्योंकि उस समय इतनी सुविधा भी नहीं थी। इसलिए आमतौर पर राजा या रानी ही इन्हें बनवाने का निश्चय करते थे, क्योंकि आम जनता, गरीब लोगों के पास तो इतना धन था नहीं कि वो मंदिर स्तूप बनवा सकें, ठीक है, उन्हें तो अपना पेट चलाना मुश्किल है। पहला काम अच्छे किस्म के पत्थर ढूंढकर शिलाखंडों को खोदकर निकालना होता था। फिर मंदिर या स्तूप के लिए सोच विचार कर तय किए गए स्थान पर शिलाखंडों को पहुंचाना होता था।
यहाँ पत्थरों को काट छांट कर तराशने के बाद खंभों, दीवारों की चौखटों, फर्शों और छतों का आकार इनको दिया जाता था। खंभा बनना है, दीवार बनना है, चौखट बनना है, उस हिसाब से इनको कांटा छाटा जाता था। इन सब के तैयार हो जाने पर सही जगहों पर उन्हें लगाना काफ़ी मुश्किल का काम हुआ करता था। ठीक है, तो इस तरह स्तूप और मंदिर बनते थे। यहाँ पे आप देख पाएंगे, यहाँ लिखा है उड़ीसा का जैन मठ है ये। ठीक है, उड़ीसा का है। कहाँ ये? उड़ीसा में है जैन मठ। एक पहाड़ी को खोदकर इस दो मंजिली इमारत को बनाया गया है। आपको देख पा रहे होंगे आप कि ये देखिए पहाड़ी है, ये क्या है? ये पहाड़ी है, ऊपर पहाड़ी के ऊपर ये पत्थर भी हैं। ये एक पहाड़ था यहाँ पे, उस पहाड़ को काट करके ये दो मंजिल इमारत बनाई गई, एक दो। ठीक है, इमारत को बनाया गया है। कमरों के प्रवेश द्वारों को ध्यान से देखो, इसमें जैन भिक्षु रहते और ध्यान करते थे। यहाँ पे ये जो प्रवेश द्वार हैं कमरों के, इनमें क्या होता था, इसके अंदर बैठ करके जो जैन भिक्षु होते थे वो ईश्वर को यानी कि याद करते थे, ध्यान करते थे, मेडिटेशन करते थे। ठीक है, चलिए यहाँ पे नीचे है राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली से एक मूर्ति का चित्र मिला है यहाँ पे, और ये जो है कहाँ से मिली है? राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली से। ओके, इतनी बात क्लियर है, आप इसको समझ गए। तो ये जो पहाड़ी है उड़ीसा में है, जैन मठ है ये, और यहाँ पे जो जैन भिक्षु थे वो मेडिटेशन करते थे, ध्यान करते थे। तो इस तरह के शानदार ढांचों का निर्माण करने वाले शिल्पकारों को सारा खर्च संभवतः राजा रानी ही देते थे। इसके अतिरिक्त इन स्तूपों या मंदिरों में आने वाले भक्त जो उपहार अपने साथ लाते थे उनसे इमारत की सजावट की जाती थी। जैसे हाथी दांत का काम हो गया, हाथी दांत का काम करने वाले श्रमिकों के संघ ने सांची के एक अलंकृत प्रवेश द्वार तोरण को बनाने का खर्च दिया था। किसने दिया था? तो ये हाथी के दांत का काम करने वाला जो श्रमिकों का एक संघ था उसने, ठीक है, सांची के एक अलंकृत प्रवेश द्वार को बनाने का खर्च दिया था। इनकी सजावट के लिए पैसे देने वालों में व्यापारी, कृषक, माला बनाने वाले, इत्र बनाने वाले, लोहार, सुनार और ऐसे कई स्त्री पुरुष शामिल थे जिनके नाम खंभों, रेलिंगों और दीवारों पर खुदे मिले हैं। इसलिए जब तुम इन स्थानों को देखने जाओ तो याद रखना कितने सारे लोगों ने इन्हें बनाने में अपना योगदान दिया है। अब बात करते हैं चित्रकला की। देखिए ये अजंता के चित्र हैं, तुम्हें इनमें से प्रत्येक चित्र जो दिखता है उसका वर्णन करो। अच्छा जी ठीक है, आइए इसके बारे में पढ़ते हैं। देखिए अजंता ये वो जगह है जहाँ के पहाड़ों में सैकड़ों सालों के दौरान कई गुफाएं खोदी गई। कहाँ की बात हो रही है? अजंता। इनमें से ज़्यादातर बौद्ध भिक्षुओं के लिए बनाए गए विहार थे। जो यहाँ पे गुफाएं खोदी गई उनमें ज़्यादातर क्या थे? जो बौद्ध भिक्षु थे उनके लिए बनाए गए विहार थे। इनमें से कुछ को चित्रों द्वारा सजाया गया था विहारों को, और यहाँ इनके कुछ उदाहरण दिए गए हैं। गुफाओं के अंदर अंधेरा होने की वजह से अधिकांश चित्र मशालों की रोशनी में बनाए गए थे। बताओ उस समय ऐसे चित्र बनाना, और वो भी जो मशाल जलती थी उस मशाल की रोशनी में इनको बनाया जाता था, ठीक है। और अंधेरा होने की वजह से मश मशालों की रोशनी में बनाए गए थे। इन चित्रों के रंग 1500 साल बाद भी आज भी चमकदार हैं। कैसे हैं? आज भी चमकदार हैं, यानी कि उस समय ऐसा रंग, ये जो रंग थे वो पौधों और खनिजों से बनाए गए थे। इन महान कृतियों को बनाने वाले कलाकार बेचारे अज्ञात हैं, उनका पता ही नहीं है किसने किसको बनाया है। अब ये जो मूर्ति है इसको पेंट किया गया है, रंगा गया है और यहाँ पे इस तरीके से दिख रही है। बाकी ये बहुत सुंदर है, ठीक है। इस तरीके की ये चित्रकला, ये शिल्पकार हमको जो बना करके रख गए वो हमें यहाँ देखने को मिलता है। आइए पुस्तकों की दुनिया की बात कर लेते हैं और यहाँ से आपको प्रश्न 110% मिलता ही है। इस युग में कई प्रसिद्ध महाकाव्यों की रचना की गई। इन उत्कृष्ट रचनाओं में स्त्री पुरुषों की वीर गाथाएं और देवताओं से जुड़ी कथाएं भी हैं। करीब 1800 साल पहले एक प्रसिद्ध तमिल महाकाव्य सिलप्पदिकारम सिलप्पदिकारम की रचना इलांगो नामक कवि ने की थी। तीन बातें यहाँ पे ध्यान रखिए। जो सिलप्पदिकारम है यह एक महाकाव्य है, ठीक है, और ये तमिल महाकाव्य है, ये ध्यान रखिएगा। और इसकी जो रचना है वो इलांगो नामक कवि ने की थी। अगला पॉइंट इसमें ये याद रखना है आपको, जो सिलप्पदिकारम है इसमें कोवलन नाम के एक व्यापारी की कहानी है। ये तो आप लिख कर के सामने टेबल पर रख लीजिए, इसको रट लीजिए, ठीक है, क्योंकि यहाँ से कई बार प्रश्न पूछा गया है। तो जो सिलप्पदिकारम है तमिल महाकाव्य है, इसकी रचना इलांगो नाम के कवि ने की थी। इसमें कोवलन नाम के एक व्यापारी की कहानी है, वो पुहार में रहता था। अपनी पत्नी कन्न कन्नगी की उपेक्षा कर वह एक नर्तकी माधवी से प्रेम करने लगा। अपनी पत्नी को छोड़ करके एक नर्तकी थी डांसर माधवी, उससे वो प्रेम करने लगा। बाद में वो बाद में वो और कन्नगी पुहार छोड़ करके मदुरै चले गए। कहाँ चले गए? मदुरै। वहाँ पांड्य राजा के दरबारी जौहरी ने कोवलन पर चोरी का झूठा आरोप लगाया। किस पर? ये जो कोवलन है, ठीक है, व्यापारी, इस पर चोरी का झूठा आरोप लगाया, जिस पर राजा ने उसे प्राण दंड दे दिया। किसने दिया प्राण दंड? किसको दिया? कोवलन को। कन्नगी जो अभी भी उससे प्रेम करती थी, कन्नगी जो अभी भी उससे प्रेम करती थी, इस अन्याय के कारण दुख और रोष से भर गई। उसने मदुरै शहर का विनाश कर डाला। क्या कर डाला? मदुरै शहर का ही विनाश कर डाला, क्योंकि वो जो है वहाँ के राजा ने उसको क्या किया, प्राणदंड दे दिया, ठीक है, चोरी का आरोप लगाकर। ये सिलप्पदिकारम से लिया गया एक छोटा सा वर्णन है, आइए इसको पढ़ते हैं। यहाँ कवि ने कन्नगी के दुख का इस तरह वर्णन किया है। उसका दुख है, वो मेरा दुख तो देखो, तुम मुझे सांत्वना तक नहीं दे सकते क्योंकि अब वो मर चुका है, उसे प्राणदंड राजा ने दे दिया है। क्या ये सही है कि विशुद्ध सोने से भी सुंदर तुम्हारा शरीर बिना धुला धूल से सना यूं ही पड़ा है? ये कहाँ का न्याय है कि गोधूली, गोधूली का मतलब जो शाम की बेला होती है, जब सूर्य अस्त होने को होता है, ठीक है, उस समय जो कितना प्यारा दृश्य, मनोहर दृश्य होता है, उसको गोधूली कहते हैं, ठीक है। गोधूली की इस स्वर्णिम आभा में फूल माला से ढके सुंदर वक्ष स्थल वाले तुम जमीन पर गिरे पड़े हो। मैं अकेली असहाय और हताश होकर खड़ी हूँ। क्या ईश्वर नहीं है? क्या इस देश में ईश्वर नहीं है? पर क्या उस स्थान पर ईश्वर रह सकते हैं जहाँ के राजा की तलवार निर्दोष नवागंतुक, यानी नवागंतुक का मतलब है कि ये लोग क्या थे, कन्नगी और कोवलन अपना देश छोड़ करके दूसरे देश चले गए थे मदुरै, वहाँ पर ये क्या थे, नवागंतुक थे, लेकिन राजा ने इन पर क्या किया, चोरी का आरोप लगा करके प्राणदंड दे दिया उसको। नवा नवागंतुक के प्राण ले लेती है, क्या ईश्वर नहीं है? नहीं है। इस तरीके से एक वर्णन वहाँ पे देखने को मिला है, वहाँ का वर्णन एक लिया गया है, तो उसकी बात हो रही। आगे समझते हैं। देखिए एक और तमिल महाकाव्य है, वह है मणिमेखलई। ये सिलप्पदिकारम और मणिमेखलई जरूर पूछ लिए जाते हैं। तमिल महाकाव्य है मणिमेखलई, इसको करीब 1400 साल पहले सत्यनार द्वारा लिखा गया। आपसे क्वेश्चन में दे देगा कि ये 2000 साल पहले लिखा गया, ये 2500 साल पहले लिखा गया, ये 3000 साल पहले लिखा गया। आपको क्या ध्यान रखना है, मणिमेखलई जो 1400 साल पहले लिखा गया, यह एक तमिल महाकाव्य है और सत्यनार द्वारा लिखा गया है। किसके द्वारा लिखा गया है? सत्यनार के द्वारा लिखा गया है। ओके, इतनी बात क्लियर होती है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। ये रचनाएं कई सदियों पहले खो गई थी, उनकी पांडुलिपियां दोबारा लगभग 100 साल पहले मिल पाई हैं। अन्य लेखक जैसे कालिदास, जिनके बारे में पीछे हमने थोड़ा पढ़ा था, वो संस्कृत में लिखते थे। कालिदास किस में लिखते थे? संस्कृत में लिखते थे। इतनी बात क्लियर है, आगे बढ़ते हैं। देखिए पुरानी कहानियों का संकलन और संरक्षण की बात करें तो हिंदू धर्म से जुड़ी कई कहानियां जो बहुत पहले से प्रचलित थीं, इसी काल में लिखी गई। इनमें पुराण भी शामिल हैं। पुराण का शाब्दिक अर्थ है प्राचीन। पुराण का शाब्दिक अर्थ क्या होता है? प्राचीन। पुराणों में विष्णु, दुशिवा, शिव, दुर्गा, पार्वती जैसे देवी देवताओं से जुड़ी कहानियां हमको मिलती हैं, ठीक है, या उसमें दी गई हैं, ठीक है। ये मेघदूत का एक श्लोक है यहाँ पे, और उसमें कुछ खास नहीं है, आप चाहो तो पढ़ सकते हो।
तो इनमें इन देवी देवताओं की पूजा की विधियां दी गई हैं। जो पुराण हैं इनमें क्या है, देवी देवताओं की पूजा की विधियां दी गई हैं। इसके अतिरिक्त इनमें संसार की सृष्टि और राजाओं के बारे में भी कहानियां हैं। अधिकतर पुराण सरल संस्कृत श्लोक में लिखे गए हैं। मोस्टली जो पुराण हैं वो सरल संस्कृत श्लोक में लिखे गए हैं। सरल इसलिए ताकि सब उन्हें आसानी से सुन सकें, समझ सकें। पुराणों का पाठ पुजारी मंदिरों में किया करते थे। पुराणों का पाठ कहाँ होता था? जो पुजारी थे वो मंदिरों में क्या करते थे, जिसे लोग सुनने आते थे। दो संस्कृत महाकाव्य महाभारत और रामायण, आपने इनका नाम खूब सुना होगा। लंबे अरसे से ये बहुत लोकप्रिय रहे हैं, लोग आज भी इनकी बात करते हैं, इनके उदाहरण देते हैं। ठीक है, महाभारत कौरवों और पांडवों के बीच युद्ध की कहानी है। इस युद्ध का उद्देश्य पुरु वंश की राजधानी हस्तिनापुर की गद्दी प्राप्त करना था। जो महाभारत में कौरव पांडवों के बीच युद्ध है, इस युद्ध का उद्देश्य क्या था? पुरु वंश की राजधानी जो हस्तिनापुर है उसकी गद्दी प्राप्त करना। ये कहानी तो बहुत ही पुरानी है, पर आज इसे हम जिस रूप में जानते हैं वह करीब 1500 साल पहले लिखी गई है। माना जाता है कि पुराणों और महाभारत दोनों को ही व्यास नाम के ऋषि ने संकलित किया गया किया था। महाभारत में भगवत गीता भी शामिल है। ठीक है, रामायण की कथा जो है वो कौशल के राजकुमार राम के बारे में है। उनके पिता ने उन्हें वनवास दे दिया था। वन में उनकी पत्नी सीता का लंका के राजा रावण ने अपहरण कर लिया था। सीता को वापस पाने के लिए राम को लड़ाई लड़नी पड़ी। वे विजयी होकर कौशल की राजधानी अयोध्या लौटे। महाभारत की तरह ही रामायण भी एक प्राचीन कहानी है जिसे बाद में लिखित रूप दिया गया। संस्कृत रामायण के जो लेखक है वो वाल्मीकि माने जाते हैं। संस्कृत रामायण के लेखक कौन माने जाते हैं? वाल्मीकि माने जाते हैं। इतनी बात क्लियर होती है, आगे बढ़ते हैं। देखिए, आम लोगों द्वारा कही जाने वाली जो कहानियां हैं, आम लोग भी कहानियां कहते थे, कविताओं और गीतों की रचना करते थे, गाने गाते थे, नाचते थे, नाटकों को खेलते थे। इनमें से कुछ तो इस समय के आसपास जातक और पंचतंत्र की कहानियों के रूप में लिख करके सुरक्षित कर लिए गए। आपने जातक कहानियां हो गई, पंचतंत्र हो गई, उनको सुरक्षित कर लिया गया। जातक कथाएं तो अक्सर स्तूपों की रेलिंगों और अजंता के चित्रों में भी दर्शाई जाती थी। ठीक है, इनमें से एक कहानी यहाँ पे दी गई है, जैसे बंदर राजा की कहानी। ये बढ़िया कहानी है, आप चाहें तो उसको पढ़ सकते हैं और मुझे नहीं लगता इस इस कहानी से ना अब तक कोई प्रश्न पूछा गया है, पूछा भी नहीं जाएगा। ठीक है, चाहे तो आप इसको पढ़ लीजिएगा। ओके, ठीक है, यहाँ पे वीडियो को पॉज करके पढ़ लीजिए। ठीक है, चलिए विज्ञान की पुस्तकों की बात कर लेते हैं। देखिए, इसी समय क्या हुआ कि गणितज्ञ और खगोल शास्त्री आर्यभट्ट ने संस्कृत में आर्यभट्टियम नामक पुस्तक लिखी। गणितज्ञ भी थे, खगोल शास्त्री भी थे। कौन? आर्यभट्ट जो है वो गणितज्ञ भी थे, खगोल शास्त्री भी थे। उन्होंने संस्कृत में आर्यभट्टियम नामक पुस्तक लिखी। इसमें उन्होंने लिखा कि दिन और रात पृथ्वी के अपनी धुरी पर चक्कर काटने की वजह से होते हैं। किसने लिखा? आर्यभट्ट ने। क्या लिखा? दिन और रात पृथ्वी के अपनी धुरी पर चक्कर काटने की वजह से होते हैं, जबकि लगता है कि रोज सूर्य निकलता है और डूबता है, हमारे चक्कर लगाता है। उन्होंने ग्रहण के बारे में भी एक वैज्ञानिक तर्क दिया। उन्होंने वृत्त की परिधि को मापने की भी विधि ढूंढ निकाली। किसने ढूंढ निकाली? आर्यभट्ट ने ढूंढ निकाली, जो लगभग उतनी ही सही है जितनी की आज प्रयोग होने वाली विधि। वराहमिहिर, ब्रह्मगुप्त और भास्कराचार्य कुछ अन्य गणितज्ञ और खगोलवेत्ता थे जिन्होंने कई सारी खोजें की। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। ये जो आर्यभट्ट का पॉइंट है इसको याद रखिएगा। आप देखिए, शून्य की अगर हम बात करें तो अंकों का प्रयोग पहले से होता रहा था, पर अब भारत के गणितज्ञों ने शून्य के लिए एक नए चिन्ह का आविष्कार किया। गिनती की ये जो पद्धति वो अरबों द्वारा अपनाई गई और तब यूरोप में भी फैल गई। आज भी ये पूरी दुनिया में प्रयोग की जाती है। ओके, आयुर्वेद की बात करें तो आयुर्वेद चिकित्सा विज्ञान की एक विख्यात पद्धति है जो प्राचीन भारत में विकसित हुई। प्राचीन भारत में आयुर्वेद के दो प्रसिद्ध चिकित्सक हुए थे, चरक प्रथम द्वितीय शताब्दी ईस्वी और सुश्रुत जो है वो चौथी शताब्दी ईस्वी के समय। चरक द्वारा रचित चरक संहिता औषधि शास्त्र की एक उल्लेखनीय पुस्तक है। जो चरक संहिता है ये किसके द्वारा रचित है? चरक द्वारा रचित है। क्या है ये? ये एक औषधि शास्त्र की पुस्तक है। अपनी रचना सुश्रुत संहिता में सुश्रुत ने शल्य चिकित्सा की विधियों का विस्तृत विस्तृत वर्णन किया है। सुश्रुत संहिता में किसका वर्णन किया गया है? तो इसमें शल्य चिकित्सा की विधियों का वर्णन किया गया है। इस पॉइंट को ध्यान रखिएगा, यहां से भी प्रश्न पूछ लिया जाता है। आइए अब इसके प्रश्न देखते हैं। बहुत बेहतरीन प्रश्न यहां से पूछा गया है। एक एक चैप्टर को देखने के बाद फिर उसके क्वेश्चंस हम फाइंड करते हैं तो आप तक पहुंचाते हैं। इस तरीके की क्लासेस आपको कहीं नहीं मिलेंगी, आप इनको कंटिन्यू पढ़ते रहिए यदि सीटेट क्रैक करना है तो। ठीक है, अभी आप देख पा रहे होंगे पीआरटी में जो वैकेंसी आई है कुछ सत्ताईस हज़ार, ठीक है, और सत्ताईस हज़ार तीन सौ कुछ, तो इसमें सिर्फ पीआरटी वालों के लिए है और प्राइमरी वालों के लिए है, बीएड वालों के लिए कुछ नहीं है। तो अभी देखो आगे क्या होता है। आप अपनी जिनके पास सीटेट जो नहीं क्वालिफाई कर पाए हैं जूनियर वाला, वो जरूर जो क्वालिफाई कर लें। निम्नलिखित कथनों को पढ़िए और उपयुक्त विकल्प का चयन कीजिए।
आर्यभट्ट ने लिखा कि दिन और रात पृथ्वी के अपनी धुरी पर चक्कर काटने की वजह से होते हैं। आर्यभट्ट ने ग्रहण के बारे में वैज्ञानिक तर्क भी दिया। आगे कहता है इसमें ए भी सही है, दोनों सही है, दोनों गलत हैं, कौन सही है? आइए देखते हैं। As it is same to same यहाँ से इन्होंने लाइन उठाई है और कहते हैं आर्यभट्ट ने लिखा, आर्यभट्ट ने लिखा कि दिन और रात पृथ्वी के अपनी धुरी पर चक्कर काटने की वजह से होते हैं, यानी कि जो ए ऑप्शन है वो हमारा राइट है। दूसरा है कि आर्यभट्ट ने ग्रहण के बारे में वैज्ञानिक तर्क दिया। आर्यभट्ट ने क्या किया, इन्होंने ग्रहण के बारे में भी वैज्ञानिक तर्क दिया। तो दोनों ही ऑप्शन हमारे राइट हो जाएंगे। तो कुल मिलाकर के हम जाएंगे ए और बी दोनों सही हैं, ए और बी दोनों सही हैं। ठीक है, इतनी बात क्लियर है, वेरी गुड। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न लेते हैं। प्रश्न कहता है कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन मणिमेखलई महाकाव्य के विषय में सही है? मणिमेखलई के बारे में कौन सा सही है? पहले इसके ऑप्शंस पढ़िए। यह तमिल में लिखा गया था, यह सत्तनार नामक कवि द्वारा लिखा गया था, इसमें कोवलन और माधवी की बेटी की कहानी है, यह लगभग ढाई हजार वर्ष पूर्व लिखा गया था। चार ऑप्शन पढ़ लिए, अब हमें इसमें बताना है कौन सा सही है। आंसर यहाँ पे है, हमने कहा भी था कि इनको नोट कर लीजिए। पहला पॉइंट ये है कि ये तमिल में लिखा गया, वेरी गुड। जो मणिमेखलई है वो तमिल महाकाव्य है, तमिल में लिखा गया है, यानी कि जो पहला ए ऑप्शन है वो राइट हो गया। दूसरा ऑप्शन था कि यह सत्तनार नामक कवि द्वारा, वेरी गुड, सत्तनार नामक कवि द्वारा लिखा गया है, ठीक है, बी भी हमारा राइट है। सी ऑप्शन है कि इसमें कोवलन और माधवी की बेटी की कहानी है, वेरी गुड, सी भी राइट हो गया। डी ऑप्शन कहता है कि यह लगभग ढाई हजार वर्ष पूर्व लिखा गया, जी नहीं, डी गलत हो जाएगा क्योंकि ये चौदह सौ साल पहले लिखा गया था। तो इतनी बात क्लियर हो गई। इसमें जो यहाँ पे ढाई हज़ार है, यहाँ पे अगर ये चौदह सौ कर देते तो ये भी सही हो जाता। इसका मतलब है ए बी सी तीन ऑप्शंस जो इसमें हैं, तीन ऑप्शन वो राइट हैं, डी गलत है। अगला प्रश्न लेते हैं। तमिल महाकाव्य सिलप्पदिकारम की रचना की गई थी किसके द्वारा? किसके द्वारा? सतानर द्वारा, इलांगो द्वारा, तिरुवल्लुवर द्वारा या फिर कुट्टुवनार द्वारा। अभी आपको बताया था ये है वो सिलप्पदिकारम जो कि एक तमिल महाकाव्य है, रचना इसकी अठारह सौ साल पहले हुई, ठीक है, इलांगो ने की थी प्यारे दोस्तों। किसमें? इलांगो ने। और इसमें कोवलन नाम के व्यापारी की कहानी है। तो यहाँ पे हम इलांगो द्वारा जो ऑप्शन बी है वह राइट हो जाएगा। ठीक है प्यारे दोस्तों, आज की क्लास में इतना ही। क्लास कैसी रही कमेंट करके जरूर बताइएगा। मिलते हैं बहुत जल्दी नेक्स्ट क्लास में।